हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम log x का derivative निकालेंगे by using method of first principle, और उसको निकालने के लिए हम डिफरेंशिएशन की ये डेफिनेशन का यूज़ करेंगे। तो ठीक है, हम स्टार्ट करते हैं। हमें क्या निकालना है? Differentiation of log of x, that will be equal to limit h tending to 0 log of x plus h minus log x by h। ठीक है, अब इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें दो एडिशनल इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। पहली तो log of m by n is equal to log of m minus log of n, ठीक है, और limit h tending to 0 log of 1 plus h by h, this will be equal to 1। ठीक है, ये दो मेथड, ये चीज़ हमें पता रहेगी तो हम इसका derivative easily निकाल पाएंगे। ठीक है, तो ये प्रॉपर्टी मैं यहाँ पर लगाता हूँ, तो ये हो जाएगा limit h tending to 0, ये हो जाएगा log of x plus h by x upon h। ठीक है, तो इसे हम लिख देंगे log of 1 plus h by x by h। ठीक है, अब हमें ये प्रॉपर्टी पता है कि log of 1 plus h by h when h is tending to 0, इसकी लिमिटिंग वैल्यू क्या होती है, 1। अब इसमें आप देखिए जो ये अंदर लिखा रहता है ना, वही यहाँ पर लिखा रहना चाहिए। ठीक है, तो इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, h by x. ठीक है, आप इसमें लिमिट पुट करेंगे तो ये 0 पे जाएगा, पर क्योंकि अंदर h by x लिखा हुआ तो हमें यहाँ पर भी h by x लिखना पड़ेगा। उसके लिए हमें x का मल्टीप्लाई और डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, अब देखिए हम 1 बाई एक्स बाहर निकाल सकते हैं और क्या बचेगा, limit h tending to 0 log of 1 plus h by x upon h by x, और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, 1 इस प्रॉपर्टी के हिसाब से, तो इसकी फाइनल वैल्यू क्या आएगी, 1 by x. So differentiation of log of x will be equal to 1 by x। ठीक है, आपको वीडियो पसंद आया तो आप लाइक कीजिए। Thank you so much.